दोस्तों, अभी जो मंदिर आप हमारे सामने देख रहे हो वो राजा कृष्णदेव राय द्वितीय ने पंद्रह सौ शताब्दी की शुरुआत में बनाया था। इस मंदिर में भगवान श्री राम की इतनी सारी मूर्तियां हैं कि आप देखकर ही हैरान हो जाएंगे। अब आप गेस कीजिए कि इस मंदिर में कितनी मूर्तियां हो सकती है भगवान राम की। अब आप कहेंगे पाँच या फिर दस, लेकिन आप हैरान हो जाएंगे जब आपको पता लगेगा कि इस मंदिर में भगवान राम की हजारों मूर्तियां कार्व की गई है और इस मंदिर का नाम ही है हजारा राम मंदिर। दोस्तों, ये मंदिर हम्पी के कुछ उन गिने चुने मंदिरों में से है जो आज तक सही सलामत बचे हुए हैं। आप यूं ही टहलते हुए इस मंदिर के बाहर इतने सारी कार्विंग्स को देख पाएंगे, लेकिन सोचिए कि इस मंदिर के अंदर आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। अगर आप इन कार्विंग्स को देखेंगे तो आप सोच में पड़ जाएंगे कि आखिर इन्होंने इतनी बारीकी से लोगों को कैसे तराशा होगा। इन कार्विंग्स में कुछ औरतों की भी कार्विंग्स है जिनको लड़ाई करते हुए दिखाया गया है। इससे यह साबित होता है कि Vijaynagar Empire में औरतों का क्या ओहदा हुआ करता था और ये उस समय की वुमेन एम्पावरमेंट को भी दिखाता है। आप इन कार्विंग्स में घोड़ों को भी देख सकते हैं और इनके सामने कुछ लोगों को भी खड़ा देख सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि ये सैनिक होंगे, लेकिन ये सैनिक नहीं है। घोड़ों के सामने जो आपको दिख रहे हैं वो विदेशी लोग हैं जो यहाँ पर घोड़ों का व्यापार किया करते थे। और इनमें से कुछ फॉरेनर्स ने अपनी बुक में यहाँ के बारे में लिखकर रखा है कि कैसे होली और दिवाली के वक्त में यहाँ के लोग कैसे नाचा और गाया करते थे। अगर आप इस मंदिर के बाहर की कुछ कार्विंग्स को गौर से देखोगे तो आपको क्रिएटिविटी दिखेगी। इन कार्विंग्स में ऑप्टिकल इल्यूजन की टेक्निक इस्तेमाल की गई है। आप देख पा रहे होंगे कि घोड़ा और हाथी दोनों एक ही कार्विंग्स में बनाए गए हैं। इस कार्विंग में आप देख पा रहे होंगे कि कैसे दो महिलाएं होली सेलिब्रेट कर रही है और कुछ कार्विंग्स में रामायण से जुड़े कुछ प्रसंगों को दिखाया गया है। जैसे ही आप मंदिर के अंदर प्रवेश करेंगे तो आपको कुछ ब्लैक स्टोन से तराशे हुए पिलर्स मिलेंगे जिनमें बहुत ही बारीकी से नक्काशी तैयार की गई है और ब्लैक स्टोन्स काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, जिसकी वजह से कलाकारों को बारीकी से कार्विंग करने का मौका मिल जाता है। अगर आपको विजयनगर साम्राज्य के बारे में, उनकी समृद्धि के बारे में जानना हो तो आप इन मूर्तियों को ही देख सकते हैं और आइडिया लगा सकते हैं कि आखिर Vijaynagar Empire में कितने प्रतिभाशाली कारीगर रहे होंगे और कितने समृद्ध रहे होंगे। अगर आप इन कार्विंग्स को ध्यान से देखोगे तो आप देख पाएंगे कि इनके ऊपर से लिटरली लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है, जैसे कि इनको पॉलिश किया गया हो। दोस्तों, हम सबको लगता है कि फिटनेस यानी कि जिम की शुरुआत अभी अभी हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है। लोग पंद्रहवीं सदी में भी फिटनेस पर ध्यान दिया करते थे। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब आप इस कार्विंग को देखेंगे तब आपको दिखेगा कि इन कार्विंग्स में भगवान राम के एप्स दिखाए गए हैं।
यानी कि आप आइडिया लगा सकते हैं कि आखिर इन कारीगरों की सोच फिटनेस के लिए क्या रही होगी। आप ये भी मत भूलिए कि ये कार्विंग्स कई सारे हमलों से भी गुजरी है। जैसा कि आपको पता होगा कि कई सारे मुस्लिम इन्वेडर्स यानी कि मुगल्स और दिल्ली सल्तनत, इन लोगों ने इसको मिटाने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन ये आज भी अपना इतिहास हमें बताने के लिए खड़े हैं। दोस्तों, इस मंदिर के दीवारों पर रामायण का कोई ऐसा प्रसंग, कोई ऐसा कांड नहीं होगा जो इस पर उकेरा नहीं गया होगा। इस मंदिर की दीवारों पर रामायण से जुड़ी बहुत सारी कहानियाँ कार्व की गई है। दोस्तों, इस मंदिर को हज़ारा मंदिर कहा जाता है, लेकिन कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि इस मंदिर में राम जी की हज़ारों मूर्तियाँ हैं इसलिए इसको ये नाम पड़ा होगा, लेकिन ये बात सच नहीं है। इस मंदिर को हज़ार राम इसलिए कहा जाता है क्योंकि हज़ारामू एक तेलुगु शब्द है जिसका मतलब होता है ऑडियंस रूम या फिर ऑडियंस हॉल। इस मंदिर में ऐसे बहुत सारे ऑडियंस हॉल मौजूद है, हमने आपको पहले भी एक दिखाया है इस वीडियो में। दोस्तों, अब इस मंदिर में राम जी की सच में हज़ारों मूर्तियाँ मौजूद है या नहीं ये तो हमें नहीं पता है, हमने गिनी नहीं है। हो सकता है हज़ार से भी ज़्यादा मूर्तियाँ मौजूद हो क्योंकि कारीगरों ने इसको बहुत ही मेहनत से बनाया है। तो दोस्तों, ये था हज़ारा रामा मंदिर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को दबाएं और ऑल पे क्लिक करें। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में, और तब तक के लिए नमस्कार।